कि क्या हुआ टिक टोक पे फेमस होना है सभी कौन होगा टिक टोक पे फेमस तो मैं इस वीडियो के अंदर आपको टिक टोक पे फेमस होने की बात बताता हूं टिक टोक पे आपको पोपुलर क्रियेटर टैक कैसे मिलेगा और वेरिफाइड अकाउंट कैसे होगा तो उसके बा वास टाइम है तो आप डेली वीडियो पोस्ट कीजिए और लिपसिंग मत कीजिए खुद की ओवन वॉइस लीजिए और उससे जाकर स्टार्ट कीजिए क्योंकि लिपसिंग में कम चांसे से कि आपकी वीडियो वाइरल हो अगर आप और वेस दिखाते हो तो आपको ज्यादा फैजू, मिस्टर फैजू, जननत जुबैर, फैजल सिद्द की, टीम नुआब, नीशा गुरागेन, और ये सबी कैसे फैमस हुए, तो इन्होंने एक कंसिस्टेंसी बना लिए कि हमें वीडियोस डालनी ही डालनी है, चाहे हमारे व्यूस आए चाहे ना आए, तो आप भी एक पैंसी टैंसी बना लिए और वीडियोस को डाली, अगर आप अपना टार्गेट बना लेते हो कि मुझे दिन के अंदर पांच वीडियो डालनी है, और पांचों में से जितनी भी देखी जाए, उतनी अच्छा होगा, तो आप पांच वीडियो डाली है, कम से कम एक मेने के लिए पांच वीडियो डाली है, ताकि आपकी वीडियोस की अच्छी रैंकिंग हो सके, अच्छी ग्रोथ हो सके, उन वीडियोस पे व्यूज आ सके, और किसी से लाइक्स मत मांगी है, स्टार्टिंग के अंदर आपको अभी तक कुछ नहीं मिलेगा, तो उनको आगे ग्रो होगे, तो आपको वेरिफाइड अकाउंट एजी लिए मिलेगा टिक टोक की टीम से, आपको अपने आप कॉंटेक्ट आएगा, और आप वेरिफाइड हो जाओगे, तो ये सबसे छोटी फॉर्म के अंदर मैं वीडियो बनाना चाहता हूं, और आपको समझाना चाहता हूं कि आप किस तरह से टिक टोक पे ग्रो हो सकते हों, क्योंकि टिक टोक अभी काफी पॉपुलर हो चुका है इंडिया के अंदर, और सभी चाहते हैं कि टिक टोक पे ग्रो हो जाएं, लेकिन लोग सकते हैं, टिक टोक पे ग्रो होना इजी है, जी नहीं, सभी का कंटेंट चलता जो खुद का content बनाते हैं खुद का content ज़्यादा वायरल होता है आप किसी भी वीडियो को देख लिए जिए लिपसिंग इतनी काम नहीं होगी जितनी जो खुद का content हो उस पे उसको satisfaction मिलती है कि मैंने खुद ने अपना content बनाया किसी और के content को लिपसिंग नहीं की तो खुद क sign up see you in the next video